आई अब registration process के अंदिम चरण में चलते हैं जिसे हम कहते हैं पूंजी अभिदान इसे हम English में कहते हैं capital subscription जैसे कि आप जानते हैं कि कोई भी नीजी company जो है एक समामेलन प्राप्त करने के बाद या समामेलन प्रमान पत्र प्राप्त करने के बाद अपना जो व्यावसाय है उसक कह सकते हैं एक सरजनिक company जिसमें अंश पूंजी नहीं हो समामेलन के तुरंट बाद व्यापार कर सकती है इस अवस्था वो व्यापार प्रारंब करने की अवस्था में जो अंश पूंजी वाली सरजनिक company होती है वो उस पर लागु होती है जो प्रवर्तक होते हैं बच्च अपनी जनता को प्रवेरण जारी करती है अब यह क्या होता है यानि प्रॉस्पेक्ट जैसे की आप जानते हैं कि आप जैसे कॉलेज में जाएंगे इसमें कॉलेज के सारे descriptions दिया रहते हैं वो कितने एरिया में settled down है उनमें कौन-कौन से departments हैं कौन-कौन सी branches है library कहां है canteen की सुविधा है की नहीं है साथ ही साथ उनका faculty members क्या है staff members क्या है और वो कौन-कौन से degrees को hold करते हैं या उनकी qualifications को हम कह सकते हैं यह सारी चीजें वो अपने क्या करते हैं उस प्रवेवरंड यानि prospectus में mention करते हैं तो उसी तरीके से जो company है वो जनता को प्रवेवरंड जारी करती है और साथ ही उसकी एक प्रती जो है registrar को भेजती है फिर क्या करती है कि अंशो के लिए आविदन पत्र जो है पास करके आविदकों को आवंटन कर भेज देता है मतलब कुल में लाकर के आप यह समझ लीजे कि जो company है जब जनता को एक prospectus भेजती है तो वही prospectus क्या करती है उसकी एक copy registrar office में भेजती है और रिणो के लिए या अंशो के shares के लिए एक आविदन पत्र हम कहते हैं कि वह bankers के पास भेजा जाता है और यदि कोई company जो है न्यूनित्म अभिदान यानि minimum subscription को प्राप्त कर लेती है तो वहाँ पे वह संचालक जो है company के उन अंशो को आवंटन या जो हम कह सकते हैं उन अंशो के आवंटन का प्रस्ताव पास करते हैं साथ ही साथ क्या करते हैं उन आवेद्गों को आवंटन के लिए आवंटन पत्र भेज़े जाते हैं अब हम देखते हैं कि इसमें जो अगला इस कारे में मतलब कि इस कारे में कि किस तरीके से पुंजी कत्रित कर रहे हैं उस कारे में अगला कारे ये भी होता है कि जो रिजिस्ट्रार को आबंटन रिटर्न भी भेज दिया जाता है और साथ ही साथ यदि कमपनी प्रविरेंट जारी करने के 120 दिन यानी 4 मेनिक बात कर रहे हैं के 120 दिन के अंदर मिनिमम सब्सक्रिप्शन की बात कर रहे हैं जिसे हम हिंदी में न्यूनितम अभिदान कहते हैं कि राशी प्राप्त करने में कोई असफल हो जाता है वो कमपनी तो इस सिती में क्या होगा कि कमपनी जो है अंशो का आबंटन नहीं कर पाएगा साथ ही साथ ज की मिनिमम सब्सक्रिप्शन की है ना या जिसे हम हिंदी में कह रहे हैं न्यूनितम अभिदान अब हम जानते हैं कि न्यूनितम अभिदान क्या होता है देखिए बच्चों क्या होता है कि अंशो की बिक्री से प्राप्त की जाने वाली न्यूनितम धन राशी को ही जिसका उ plyед के लिए साथ री साथ उनको आबंटन के लिए पत्र भी बेज सकती है कि जैसे ही कोई company establish हुई अब उस company को establish करने में जितने लोग लगे हैं है ना मतलब मान लीजे चार लोगों ने मिलकर एक company मनाई तो वो क्या करेंगे वो अपने हिसाब से अंशो को बाट लेंगे तो जितनी धन की जरूरत है है ना minimum subscription के लिए उसके अगर उन चारों के अंशो को से प्राप्त राश्टी से वो minimum subscription प्राप्त हो जाता है तो वही राश्टी minimum subscription कहलाएगी जो की बहुत जरूरी है उनके registration के चार मेने के अंदर अगर प्राप्त हो जाती तो बहुत अच्छी बात है और इनका उले किसमें होता है और ये जो कमपनी होती है इसके बाद क्या कर सकती है जनता को अंश लेने के लिए निमंत्रत भी कर सकती है और इसके बाद इसको आबंटित भी कर सकती है अब सबसे इंपॉर्टेंट जो बात होती है कि इस राशे के आवशक्ता क्यूं है सिंपल सी बात है बच्चों कि जब कोई भी कंपनी तयार होती है या हम कोई भी बिजनस करते हैं तो हमारे पास एक जो सेफ फंड होता है वो उसके तरकारे करता कि मतलब हम उसको अपने कुछ देखो उस फंड को हम कुछ भागों बाटते हैं एक जो हम बहुत विकट समस्या आने पर उत्पन यूज करते हैं और जो कुछ ऐसे फंड होते हैं जिनको हम अपने डे टुडे लाइफ में यूज करते हैं ठीक है और क सब्सक्रिप्शन जो हम बात कर रहे हैं यह राशी जुटाई क्यों जाती है तो सबसे बड़ा कारण होता है कि जो कंपनी अपने इस्टैब्लिश्मेंट के समय जो भी खरीदती है जो मान लिजे उन्होंने समसंपत्ति की बात कर रहे हैं उन्होंने किसी प्रकार का प्लां में होती है ना दूसरी चीज प्रारंबिक वयो अता अभी गोपन कमिशन के लिए जो धन की आवशक्ता होती है उसके भुकतान के लिए भी इसी राशी में से धन लिया जाएगा साथ ही साथ उन्होंने अपने उद्देशों की पूर्ति के लिए जो रण ले रखें बैंको में सão साथ दूसरे लोगों से उन उधार को पेकरने के लिए उन रण न के प्यमिंट के लिए भी किस की आवशक्ता होती है इस राशी की आवशक्ता होती है अ मुझ जिया थे फेलि 150 अब बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि अपने डे टुडे वर्क लाइफ में हम चोटे चोटे कामों के लिए जिस पूंजी को इस्तमाल में लाते हैं वो क्या कहलाती है कारेशील पूंजी कहलाती है अब हम जो इस minimum subscription की बात कर रहे हैं या न्यूनितम अभिदान की बात कर रहे हैं यह हमेशा cash में ही होता है अगर यह cash के अलावा किसी और तरीके से हो तो उसे accept नहीं किया जाता और अकर हम इसके आगे और समझें तो यह अंश पूंजी वाली company प्रोस्पेक्टर्स को निर्गमित नहीं करती तो उसे अंशो या रण पत्रों के abundance से क्या है दो से तीन दिन पहले क्या करना पड़ता है एक स्थापनन प्रविवरण जिसे हम कहते है उसको रजिस्टरार के पास रजिस्ट्री के लिए भेजने की आवश्चक्ता होती है तो बचो इस तरीके से आपने इसके अंतिम step को जाना किसके हम registration process देख रहे थे उसके है ना या incorporation process incorporation process में यह पूंजी अभिदान या capital subscription last step था आईए अब हम इसके तीसरे promotion incorporation के बाद जो तीसरा step आता है व्यवसाय प्रारम प्रारम करना उसको देखते है और जानते हैं कि व्यवसाय प्रारम कैसे किया जाता है। व्यवसाय को प्रारंब करने के लिए जैसे कि आपने देखा कि जो नीजी कंपनी होती है जैसे ही उनको ररेजिस्ट्रेशन का प्रमानद पत्र मिलता है वो व्यवसाय शुरू कर सकते हैं लेकिन सारजनिक कंपनियों में ऐसा पौसिबल नहीं है ठीक है उनको एक प्रकार का प्रमाण पत्र जो है वो प्राप्त करना पड़ता अब यह जो प्रमाण पत्र है वो company अधिनियम 2013 की धारा 11 की कुछ आवश्यक्ताओं को पूरी करने के बाद ही प्राप्त होता है बचों इसमें आप दो प्रकार के अलग-अलग differences देखेंगे हैं न कि कि प्रमाण पत्र प्राप्त होगा पहला हम देख रहे हैं वो ए published करने वाली companies झो अपने प्रासपेक्टिस को निर्गमित करती हैं इसु करती यह नि क्या करती है अपने प्रासपेक्ट को इसु करने के बाद अपने अंस्यों को को उसको जंता के बीच विक्रय करने के लिए उनको खरीदने के लिए उनको आमंतरित करती है और आबंटन की प्रक्रिया ये तब तक नहीं कर सकती ये कंपनिया जो कि अपना प्रॉस्पेक्ट इस इशू करती है जब तक कि ये कंपनी अधिनियम 2013 की धारा 11 के अनुसार कुछ पॉइंट्स को फुल्फिल नहीं करेंगे जो पहला पॉइंट कहता है कि जो प्रॉस्पेक्ट इशू किये गए हैं उसके बाद चार महिने के अंदर मिनिमम सब्सक्रिप्शन की राशी प्राप्त होने चाहिए मतलब जो न्यूनितम हम बात कर र बलत कमपीन के संचालख अपने अंश पर भुक्तान नहीं करते मतलब उन्होंने जितना। अपना अंश लिया है ठिक है वह उसका भुकतान यह किसे कना पड़ेगा जितने आवेदन आएं अभन्टन की ऊपर उन्य यह ठांडिया क् использовать के लिए लिए लिया गया है वो भुना करने की फैसिलिटी या उनको आग्या मिली तीसरा और अंतिम बिंदू जब कंपनी का सचिव या संचालक मंडल यह मतलब स्पष्ट रूप से बता देता है कि जो उपर की दो बिंदू हैं वो पूरी तरीके से सत्य हैं उसके बाद ही क्या होगा जो प्रोस्पेक्टर्स निर् से अगर हम देखें कि वे कंपनियां जो अपने प्रविवरेंड को निर्गमित नहीं करती वे कंपनियों को भी कुछ बिंदू को देखना पड़ता है उनको क्या करना पड़ता है कि प्रविवरेंड की स्थानापनन विवरन रजिस्ट्रार के सामने प्रस्तुत करना पड़ता है साथ ही साथ जो जब तक कमपनी के प्रतेक संचालक ने अपने लिये गए या लिये जाने वाले प्रतेक अंश पर जिस पर उसे नगत भुकतान करना था उतना धन नहीं दिया है जितना की आवेदक वह अबंटन के बाद आवेदक वह अनन्श धारियों को दिया गया है ये इसका दूसरे बिंदू है अगर इसी में हम जो है दूसरा पौइंट था हमारा की वे कमपनिया जो की अपने prospectus को निर्गमित नहीं करते हैं उस इती में होता है कि जो company के संचालक हैं वो जो हैं अपने अंशक के बराबर तो उसको भुब्रोम कर देते हैं ना तो पहली सितिमें क्या हुआ की संचालक मंडल द यह भुब्रोम नहीं कमपनिया ऑक जो प्रोस्पेक्टस निर्गमित करती है और दूसरी जो प्रवेवरंट नीर नहीं करती है उनको किन की कार्यों को करना पड़ता है जिसके बाद ही उन्हें प्रहँ पत्र प्राप्त होगा जिसके बाद क्या कर सकते हैं अपने व्यावसाई को शुरू कर सकते हैं या उसका प्रारंब कर सकते हैं आई अब हम देखते हैं जो व्यापार प्रारंब करने के प्रमान पत्र के नहुंने के बारे में यह इसमें क्या होता है इसमें देखिए जैसे कि आपको दिख रहा है इसमें लिखा है कि मैं यह प्रमानित करता हूं की डाश लिमिटे वैधानी घोष्णा जमा कर दी है तता धारा 11 की शर्टें पूरी कर ली गई है या पार प्रारंब करने के लिए अधिकरित है फिर आता है फिर एक तरिक्त दिख रहा है उसमें आपको फिर मैं आज तीरिक्त स्थान को मेरे हस्ताक्षर में दिया गया कंपनी के एक साइड लेट हैंड साइड में आप देखते हैं कि कंपनी के रिजिस्ट्रार की सील होती है और ठीक उसके अपोजिट साइड में या हम राइट हैंड साइड में देखते हैं तो वहाँ पर हस्ताक्षर कंपनी रिजिस्ट्रार है तो इस प्रकार से आपने चरण में चलते हैं अभी तक हमने देखा कि कंपनी स्थापना में प्रियोग में आने वाले जो प्रले डॉक्यूमेंट्स जिसके बारे में हमने चर्चा बहुत ही छोटे समय ती या बहुत ही कम शब्तों में जिसे हमने समझा आईए अब हमने विस्तरित रूप से जानने का प्रयास करते हैं जैसे कि पहला मैंने आपको बताया था कि जो पहला डॉक्यूमेंट या प्रलेख होता है वो होता है पारशत सीमा नियमन जिसे हम कहते हैं मेमरेंडम आफ असोसियेशन इंग्लिश में अब जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो मेमरेंडम आफ असोसियेशन होता है यह बहुत ही महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट होता है किसी भी कंपनी के रिजिस्ट्रेशन के लिए किसी भी कंपनी के लिए क्योंकि इस document के अंदर company के उदेशों को, उनके अधिकारों को नश्चित किया जाता है कि कि उद्देश की पराप्ति के लिए और किन अधिकारों के साथ उन उद्देशों की पराप्ति के लिए वो company अग्रसर होगी तो हम इस तरीके से भी कह सकते हैं कि यह जो MOA है या Memorandum of Association हम कह सकते हैं या फिर हम इसे पारशत सीमा नियम भी कह सकते हैं ये जो डॉक्यूमेंट ये प्रलेख है ये एक कमपनी की चार्ट की तरह होता है जो की कमपनी के उद्देशों को इग्दम स्पष्ट रूप से व्यक्त करता है और उसके अधिकारों को भी उनकी सीम काहाओं के साथ बिताता हैं ये भी कह सकते हैं और ये जो होता है इनमें महतबोंड शर्तों का उलेख ओपे होता है कि कौन सी वेशर्टे होंगी जिसके बाद दुद का कमपनी के समामेलन को आग्याप्ट हो गी या कम्पनी का रिजीस्ट्रेशन पासिबल होगा ठीक है और इसके आभाओं में company का registration नहीं हो सकता जैसे कि मैंने आपको बताया था और company की क्रियाओं को जितनी भी company की activities होती हैं ये क्या करती हैं उनको एक boundary में बांध देती हैं मतलब कि उनकी activities को चार दिवारों से घेर देती हैं जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ये जो अधिकार हैं उसको क्या कर देती हैं निश्चित कर देती हैं अपनी उन क्रियाओं को जिन्हें क्या किया गया है उस memorandum of association में बांध दिया गया है अगर उसके अलावा कोई क्रियाओं की जाती हैं तो उन्हें व्यर्थ माना जाता है और इसका company का मुख्य उद्देश ये होता है कि उनक साथ जो कारे करने वाले लोग हैं जैसे अंशधारी हैं और रिन देने वाले हैं साथ ही साथ अन्यवक्ति जो किसी न किसी तरीके से company से जुड़े हैं वो company के उद्देश को जाने साथ ही साथ company की कारक्षित्र को अच्छे तरीके से समझे तो इस तरीके से हमने memorandum of association होता क की कोशिश करते हैं कि Memorandum of Association या पारशत सीमा नियम इसकी विशेशताएं क्या हैं जैसे कि अब स्क्रीन पर देख रहे हैं जो पहला बताता है कि जो Memorandum of Association है ये एक प्रकार के अधिकार पत्र भी होते हैं जिसमें कि कमपनी के अधिकारों को क्या किया था उसका वरणन होता है तथा उनका नियमन किया जाता है उनका सीमान उनको एक boundaries में बांधा जाता है साथ ही साथ ये एक बहुत ही important जो है document होता है या प्रलेख होता है जो company को तयार करना पड़ता है उसकी एक प्रती जो है या उसको रजिस्ट्रार के पास फाइल कराना पड़ता है अब प्रते एक company द्वारा इस document को मौलिक रूप से तयार करना जरूरी है क्योंकि जिन company के पास ऐसा माना गया है या ऐसा होता भी है कि company का अस्तित्व नहीं माना जाएगा या उनका registration पॉसिबल नहीं है जिनके पास ये memorandum of association नहीं होता है इसके बाद बदाती है कि company समामिलन के आधार भूत उद्देश देती है अब क्या बताया मैंने की शुरुवात में ही कि जो memorandum of association रहती है वो company के जो आधार भूत उद्देश है उनको decide किया जाता है उसमें तो ये भी ये same statement कहता है कि आधार भूत उद्देश देती है अब जो है company के नाम जो होते है इस memorandum of association में क्या सिर्डा होता है कि इनका उलेक होगा company के नाम का उलेक होगा उनके परधान कारियाले का उलेक होगा-सदस्यों का उलेक होगा Untek बरीफों का उलीक होगा उनके भी उलेक होता है फिर company के जो ये memorandum of association का जो डोक्यमंट है यह यह जो बदला जा सकता है इन में जो लिख दिया जाता है में में उनको चेंज करना फॉसिबल नहीं है फिर बात आती है कि यह सारजनिक प्रलेख क्योंकि जैसे कि मैंने बताया है ये company का चार्ट होते हैं ये चाहते हैं कि company के साथ जो लोग भी जुड़ना चाहते हैं वो company के उद्देशों को अच्छे तरीके से जाने पहंचाने उनके अधिकारों को जाने है ना उनकी boundaries को जाने उसके बाद ही उन companies के साथ जुड़े तो ये जो होते हैं एक सारजनिक प्रलेख भी होते हैं और इनको देने के बाद ही समा मेलन या registration होना पॉसिबल होता है ये जो होते हैं किनी company के किसी भी company का जो आधार होता है इसके बाद ही जैसे मैंने बताया किसी भी company का registration पॉसिबल होगा और इस पर company के निर्मान करता जितन इस्ताक्षर पाये जाएंगे साथ ही साथ कमpori का सम्विधान भी कहा जाएगा क्योंकि इसमें कंपनी के उदेश और शाथ थी साथ उनके अधिकारों के बारे में जानकारी दी तो बचो इस सरी के से हमने कमपनी की स्थापना में प्रयोग होने वाले प्रलेग, पहला प्रलेग, पार्शत सीमा नियम की एक छोटी सी जलग देखी या उसके कॉंसेप्ट और उसकी विशेष्टाओं को जाना, आए उसके बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं झानकारी आए